तो ये तो तुम्हें पता ही होगा कि दो दिन से खूब रोला काटा गया इंटरनेट के ऊपर कि bahubali 3 आ रही है, उसके ऊपर ऑफिशियली काम चालू हो चुका है वगैरह वगैरह। लेकिन इस खबर को लेके एक बहुत बड़ा ट्विस्ट भी है, वो क्या है वो हम जानेंगे इस वीडियो में, और साथ ही जानेंगे बाहुबली फ्रेंचाइजी के अंदर आने वाले हर एक माल के, बोले तो हर एक प्रोजेक्ट के बारे में। I know mostly लोगों को सिर्फ यही पता है कि इस फ्रेंचाइजी में खाली दो मूवीज ही आती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इस आईपी में काफी सारे प्रोजेक्ट्स आ चुके हैं और कुछ आने वाले भी हैं, तो वो सब जानेंगे इस वीडियो में। तो मेरे जान, स्वागत है तुम सबका Prabhas Unfiltered, मतलब prem unfiltered की एक और वीडियो में। और मुझे तो जानते ही हो, मैं हूं आपका हमदम, आपका दोस्त प्रेम। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं bahubali 3 के बारे में कि क्या वाकई bahubali 3 पे कोई बात हुई भी है या नहीं, या जो बोला जा रहा है कि ये ऑफिशियली न्यूज़ है तो इसमें क्या पेंच है। पहला तो ये कहा जा रहा है कि भाई एस एस राजामौली साहब ने कहा है कि अगर प्रभास रेडी हैं तो वो भी बाहुबली पे काम करने के लिए तैयार हैं। एंड ये सेम बात सलार के इंटरव्यू के दौरान प्रभास भी बोल चुके हैं कि अगर राजामौली साहब रेडी हैं तो भाई वो भी रेडी हैं। कुल मिला के जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी, मतलब वो तो हम ऑलरेडी जानते हैं कि ये दोनों लोग तो रेडी हैं ही भाई एक दूसरे के साथ काम करने को, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं। इवन इस चीज का हिंट तो बाहुबली द कंक्लूजन के एंड क्रेडिट्स में उस बच्चे और सन्यासी के वॉइस ओवर ने भी दे दिया था, जहां पे बच्चा सन्यासी से माहिष्मती के फ्यूचर के बारे में पूछता है तो सन्यासी ये कहते हैं कि मैं क्या जानूं, शिव की मर्जी। तो इस वॉइस ओवर को डालने का मकसद ही यही था कि एक ओपन एंड छोड़ा जाए सीरीज को कंटिन्यू करने के लिए। एंड बाहुबली सीरीज के स्क्रिप्ट राइटर राजामौली साहब के फादर के वी विजेंद्र प्रसाद जी ने तो कई बार इंटरव्यूज में कहा है कि उनका प्लान है थर्ड पार्ट लेके आने का। वो अलग बात है कि उनके इंटरव्यूज में कुछ भी चीज़ कंफर्म नहीं होती, वो क्या-क्या प्लान बता देते हैं, अगले दस साल तक की क्या प्लानिंग उनके दिमाग में चल रही है वो सब बता देते हैं वो। तो कुल मिला के ये तो हम जानते हैं कि आज नहीं तो कल बाहुबली का पार्ट थ्री आना ही है। तो इसमें अभी हाल ही में इतना हल्ला क्यों मचाया गया, उसमें ऐसा क्या नया हो गया, तो उसके लिए हमें देखना होगा ए डब्ल्यू बी आई नाम की इस वेबसाइट का एक आर्टिकल जिसने कि bahubali 3 के बारे में ये लेटेस्ट दावा किया है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि 27 फरवरी 2024 की इस अकेली रिपोर्ट के अलावा मुझे कोई दूसरा आर्टिकल नहीं मिला जिसने इस रिपोर्ट को पब्लिश किया हो इंटरनेट के ऊपर। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं। अब ये रिपोर्ट bahubali 3 के बारे में क्या कहती है वो सुनो। डायरेक्टर्स ने इस मूवी के बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन रिवील नहीं की है, लेकिन कुछ सोर्सेस का कहना है कि अगले कुछ सालों में ये मूवी आ सकती है। आगे रिपोर्ट कहती है कि one of the three producers of Baahubali shared कि वो लोग bahubali 3 के ऊपर ऑफिशियली काम करना शुरू कर चुके हैं, यहां तक कि इसके स्क्रिप्ट के ऊपर भी काम चालू हो चुका है, which is really shocking for me also. And एक और चीज जो इस रिपोर्ट में कही गई कि ये मूवी पिछली मूवी से कनेक्टेड नहीं होगी, which means कि हमें कंप्लीटली एक नया प्लॉट और एक नई स्टोरी लाइन देखने को मिलेगी। एंड ये और भी ज्यादा शॉकिंग अपडेट है मेरे लिए, क्योंकि मैं ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। I was thinking कि वही स्टोरी कंटिन्यू होगी और अभी उसमें काफी कुछ है एक्सप्लोर करने को, उसको एक्सप्लोर किया जाएगा। खैर इस चीज पे हम फिर कभी डिस्कस करेंगे कि क्या ऐसा करना सही होगा या नहीं, लेकिन इस रिपोर्ट में एक चीज मुझे गड़बड़ लग रही है जहां पे मुझे हल्का सा डाउट भी है इसके ऊपर। वो ये कि इसमें कहा गया है कि मूवी के तीन प्रोड्यूसर्स में से एक ने ये सब कहा है, जबकि बाहुबली मूवी के तो दो ही प्रोड्यूसर्स हैं, आर्का मीडिया वर्क्स के शोबू Yarlagadda and Prasad Devineni. ये तीसरा प्रोड्यूसर कहां से आ गया भाई? कम से कम मुझे तो इसकी जानकारी नहीं है। अगर तुम में से किसी को हो तो भाई बता देना कमेंट्स में। वेल, अब हम आते हैं वीडियो के दूसरे सेक्शन पे, जहां पे हम बात करेंगे कि बाहुबली फ्रेंचाइजी के अंदर कितने प्रोजेक्ट्स आ चुके हैं और अभी कितने आने वाले हैं जिन पे काम चल रहा है। तो मैं बता दूं कि इस यूनिवर्स में कुल मिला के सारे आठ प्रोजेक्ट्स हैं, जिनमें से सात आ चुके हैं और एक आना बाकी है। इस यूनिवर्स की शुरुआत हुई 10 जुलाई 2015 को बाहुबली द बिगनिंग मूवी की रिलीज के साथ। टाइमलाइन के ऑर्डर से देखा जाए तो ये प्रोजेक्ट यूनिवर्स का पहला प्रोजेक्ट नहीं था। तो हम क्या करते हैं, टाइमलाइन के अकॉर्डिंग चलते हैं। बाहुबली यूनिवर्स की टाइमलाइन का फर्स्ट प्रोजेक्ट 7 मार्च 2017 को रिलीज हुआ था, यानी कि बाहुबली 2 मूवी से जस्ट डेढ़ महीना पहले। ये था एक novel the rise of Sivagami, जिसे आनंद नीलकंठन ने लिखा है और ये लिटरली बाहुबली द बिगनिंग के प्रीक्वल के तौर पर सर्व करता है। एक स्पॉइलर वार्निंग के साथ आगे की बातें करेंगे। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि इस नॉवल का सेंट्रल कैरेक्टर है शिवगामी देवी। जी हाँ, जिनका वचनीय शासन। इसमें शिवगामी देवी की बिजल देव से शादी से पहले उनकी यंग एज को भी एक्सप्लोर किया गया है और साथ ही उनकी माहिष्मती राजघराने से नफरत से लेके उनका माहिष्मती महल तक पहुंचने का सफर दिखाया गया है। अगर तुमने बाहुबली द बिगनिंग ध्यान से देखी होगी तो पता होगा कि प्रभास ने उसमें दो नहीं बल्कि तीन कैरेक्टर्स प्ले किए हैं, महेंद्र बाहुबली, उनके फादर अमरेंद्र बाहुबली और उसके दादा विक्रम देव, जिनकी हमें सिर्फ एक झलक दिखाई जाती है इस एक फ्रेम में, इस फोटो के जरिए, जहां पे हमें यह भी पता चलता है कि बाहुबली की आइकॉनिक स्वॉर्ड भी असल में महाराज विक्रम देव से ही उन्हें विरासत में मिली है। The rise of Sivagami novel में महाराज विक्रम देव के भी फादर सोमदेव और उनकी होने वाली पुत्र वधु शिवगामी के बीच की टेंशन को पोर्ट्रे किया गया है। साथ ही इस नोवेल में कटप्पा के फैमिली लेगेसी को भी एक्सप्लोर किया गया है। कटप्पा का एक भाई भी था शिवप्पा, और उन दोनों के फादर हैं मलयप्पा। मलयप्पा महाराज सोमदेव के रॉयल स्लेव हैं। जैसा कि हमने मूवीज में देखा कि कटप्पा और उसकी पुरानी जनरेशन माहिष्मती के सिंहासन के प्रति वफादार है, वचनबद्ध है। माहिष्मती के महाराज के दो बेटे थे, बड़ा बेटा बिजल देव और छोटा बेटा महादेव, जो कि बाद में राजा बना और उसको टाइटल मिला विक्रमदेव, जो नाम हमने मूवी में भी सुना था। इसके बाद इस यूनिवर्स का सेकंड प्रोजेक्ट आता है, सेकंड नोवेल चतुरंग, जो 6 अगस्त 2020 में पब्लिश हुआ। इस नोवेल में हमें बिजल देव की अति राजनीतिक महत्वाकांक्षा और उसके मंसूबे पता चलते हैं, और शिवगामी जो कि अब माहिष्मती महल में आ चुकी थी, उसके और भावी राजा महादेव ए के ए विक्रमदेव के बीच बढ़ती हुई नजदीकियां भी दिखाई जाती हैं, विच इज क्वाइट इंटरेस्टिंग. और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग इवेंट्स चलते हैं। Third project was also a final novel in the series queen of Mahishmati, जो कि 28 दिसंबर 2020 को पब्लिश हुई। इसमें मेनली वो इवेंट्स कवर किए गए हैं जहां से बाहुबली द बिगनिंग स्टार्ट हुई थी, जैसे कि शिवगामी और महादेव के रिश्ते में दरार पड़ना और कुछ निजी स्वार्थों के चलते बिजल देव का शिवगामी के फेवर में आना और फिर बिजल देव और शिवगामी की शादी, कटप्पा के भाई शिवप्पा का मारा जाना, शिवगामी की फोस्टर सिस्टर अखिला की शादी महाराज विक्रमदेव से होना कालकेयों का माहिष्मती के ऊपर अटैक करने की नाकाम कोशिश करना, महाराज विक्रमदेव का अपने भाई बिजल देव को बचाते हुए मारे जाना और उनकी वाइफ अखिला का भी अमरेंद्र बाहुबली को जन्म देते हुए मारे जाना। एंड इसके बाद की कहानी कंटिन्यू होती है बाहुबली द बिगनिंग में, ऐसा हमें लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अब तुम सोच रहे होंगे कि भाई आगे की कहानी कहाँ पे कंटिन्यू होती है, तो वो मैं आगे बताऊंगा, लेकिन उसके पहले बाहुबली यूनिवर्स की टाइमलाइन ऑर्डर के फोर्थ प्रोजेक्ट के बारे में जान लेते हैं जो कि अभी आना बाकी है। अगस्त 2018 में नेटफ्लिक्स ने बाहुबली बिफोर द बिगनिंग नाम से एक सीरीज की अनाउंसमेंट की थी, जिसमें आनंद नीलकंठन के तीनों नॉवेल्स जिसमें शिवगामी की जर्नी दिखाई गई है उनका लाइव एक्शन अडेप्शन किया जाना है। इसमें शिवगामी देवी का रोल प्ले कर रही थी अपनी मृणाल ठाकुर। इंटरेस्टिंगली इस सीरीज के फर्स्ट सीजन की शूटिंग भी कंप्लीट हो चुकी थी with the budget of 100 crore, लेकिन पोस्ट प्रोडक्शन के टाइम पे नेटफ्लिक्स को ये फील हुआ कि जो इज्जत बाहुबली मूवीज ने कमाई दुनिया भर में, इस सीरीज में वो बात नहीं है, ये उस इज्जत को मट्टी में मिला सकती है। इसलिए नेटफ्लिक्स ने पूरे के पूरे सीजन को ही उठा के कचरे के डब्बे में फेंक दिया। और फिर कास्ट एंड क्रू के चेंजेस के साथ अब ये सीरीज 200 करोड़ के बजट के साथ दोबारा बनाई जा रही है। लेकिन अब मृणाल ठाकुर प्रोजेक्ट से बाहर जा चुकी हैं और इस बार शिवगामी देवी का कैरेक्टर प्ले कर रही हैं वामिका गब्बी। बट अनफॉर्चुनेटली इसकी शूटिंग अभी दोबारा स्टार्ट नहीं हो पाई है क्योंकि नेटफ्लिक्स इस सीरीज को रीइवेल्युएट कर रहा है। मतलब ये तो तय है कि सीरीज इन फ्यूचर बनेगी जरूर, लेकिन कब बनेगी ये किसी को नहीं पता। यहाँ मैं एक पॉइंट जरूर बताना चाहूंगा कि ये सीरीज नेटफ्लिक्स ओरिजिनल की उन तीन सीरीज में से एक थी जो नेटफ्लिक्स ने स्पेशली इंडिया के लिए प्लान की थी। बाकी दो थी सेक्रेड गेम्स एंड गुल, और वो दोनों आ चुकी हैं कब की। खैर अब लेट्स सी कि ये सीरीज हमें कब देखने को मिलती है। बाहुबली यूनिवर्स की टाइमलाइन में फिफ्थ प्रोजेक्ट आता है बाहुबली द लॉस्ट लेजेंड्स। ये एक एनिमेटेड प्रोजेक्ट है एंड मजे की बात यह है कि जहां लाइव एक्शन सीरीज अभी डब्बे में बंद पड़ी है, वहीं इस एनिमेशन सीरीज के 2017 से लेकर 2020 तक पूरे पांच सीजन्स ऑलरेडी आ चुके हैं। ये सीरीज तीनों नॉवेल्स के बाद की कहानी कंटिन्यू करती है और बाहुबली मूवीज में कालकेयों के इन्वेजन से ठीक पहले तक टेक प्लेस करती है, जहां पे भल्लाल देव और अमरेंद्र बाहुबली माहिष्मती के यंग प्रिंस हैं और सीरीज में उन दोनों की ही जर्नी हमें देखने को मिलती है कि किस तरह से वो दोनों अपने आप को माहिष्मती का भावी राजा बनाने के लिए वर्दी साबित करने में लगे हुए हैं और साथ ही माहिष्मती की इविल फोर्सेस से रक्षा भी करते हैं। ऑफकोर्स बाहुबली यूनिवर्स में नेक्स्ट यानी कि सिक्स प्रोजेक्ट आता है बाहुबली बैटल ऑफ the world, जो कि एक ग्राफिक नॉवल है। ये भी मूवीज की इवेंट से पहले टेक प्लेस करता है, जिसमें एक नई अनटोल्ड स्टोरी हमें देखने को मिलती है जब भल्लाल देव और बाहुबली एक एपिक और डेडली टूर्नामेंट ऑफ चैंपियंस में पार्टिसिपेट करते हैं, जिसमें ऑल अराउंड द वर्ल्ड बड़े बड़े योद्धा भी पार्टिसिपेट करते हैं। देन इस यूनिवर्स के सेवेंथ एंड एट्थ प्रोजेक्ट के तौर पे आती है दोनों movies Baahubali the beginning and Baahubali 2 the conclusion. और इसके साथ ही ये कहानी भी खत्म हो जाती है और हमारी ये वीडियो भी। अब तुम बताओ तुम्हें ये वीडियो कैसी लगी और कैसी लगी बाहुबली की ये दुनिया। अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई तो भाई मैं जल्दी ही बाहुबली सीरीज का ब्रेकडाउन भी लेके आऊंगा, जिसमें काफी सारे unknown facts and hidden details पे डिस्कस किया जाएगा, लेकिन वो तभी पॉसिबल होगा जब इस वीडियो को भरपूर प्यार मिलेगा। और उसके लिए तुम्हें क्या करना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर भी करना होगा। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।